A very good morning to all of you. 22 March 2024 आज चार बजकर बीस मिनट पे हुई थी मेरी सुबह। इंसान हमेशा अपने भाग्य को कोसता है, ये जानते हुए भी कि भाग्य से ऊंचे उसके कर्म हैं जो उसके स्वयं के हाथ में हैं। आप में से बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि दीदी आपको देख के तीन चार नींद तो तीन चार दिन तो हमने नींद को कंट्रोल करना शुरू किया, सुबह जल्दी उठना शुरू किया, लेकिन फिर से वही दिक्कत आ गई, अभी नहीं उठा जाता है। एक बात बताऊं आपको, अभ्यास का तरीका हो सकता है लेकिन कोई विकल्प नहीं हो सकता। सफलता का अंतिम कदम अभ्यास ही है और इसको तो आपको ही करना होगा। आपकी जो प्रैक्टिस है, अभ्यास है, वो तो आपको ही करना होगा, निरंतर करना होगा। तीन चार दिन, पाँच दिन, एक हफ्ते से काम नहीं चलेगा। कम से कम कम से कम एक दो महीना जब आप इस चीज़ को अपनी हैबिट में लाएंगे तब जाके बात बनेगी, नहीं तो नहीं बनेगी। और देखिए ना, मुश्किलें हमें रास्ता रोकने के लिए नहीं आती हैं, बल्कि ज़िंदगी में सही रास्ता दिखाने के लिए आती हैं। कोई मुश्किल आपकी लाइफ में अभी आ रही है, कोई बात नहीं, क्या पता वो आपके लिए कुछ अच्छा लेके आए, आपकी सोच अच्छी करे, आप आपकी क्षमता को बढ़ाए वो। तो हर मुश्किल का सामना करिए, नींद आ रही है उसका भी सामना करिए, लेकिन निरंतर अभ्यास करते रहिए। आप में से किसी ने पूछा है कि मैम मुझे कौन सी क्लास की एनसीईआरटी से स्टार्ट करना चाहिए। अगर आपका बेस ह्यूमैनिटी था, अगर आपने ग्रेजुएशन में आर्ट वाले, ह्यूमैनिटीज़ वाले सब्जेक्ट लिए थे, तो आपको एनसीईआरटी करने की शायद नीड भी ना हो। आप सीधा डायरेक्ट स्टैंडर्ड बुक में जा सकते हैं, अपना जो टाइम है आप वहाँ पे अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं उन स्टैंडर्ड बुकों बुकों को बार बार रिवाइज करके। लेकिन अगर आपका जो ग्रेजुएशन है या फिर आपने प्लस वन प्लस टू जो है ह्यूमैनिटीज ह्यूमैनिटीज़ में नहीं की, किसी और ग्रेजुएशन सब्जेक्ट में की है, लाइक मैंने बीटेक में किया था तो मेरा जो आर्ट सब्जेक्ट थे, पॉलिटी वगैरह सब कुछ, वो उनका बेस ही स्ट्रॉन्ग नहीं था, तो मेरे को तो नीड हुई सिक्स क्लास से और ट्वेल्थ क्लास तक की एनसीईआरटी करने की। लेकिन ये डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन कि उसका बेस कितना स्ट्रॉन्ग है। किसी ने कमेंट किया है कि दीदी मैं भी UPSC की तैयारी करना तो चाहती हूँ, लेकिन मैं सिलाई करती हूँ, मेरे पास टाइम ही नहीं बचता, मेरे हस्बैंड के ऊपर काफ़ी कर्ज है। अगर मैं आपकी सिचुएशन समझूं तो डियर, अगर आपके पास टाइम कम है और आपके हस्बैंड पे कर्ज है, इसका मतलब अगर आपको एक गवर्नमेंट जॉब की और नीड है आपकी सिलाई के काम में, तो प्लीज़ पहले आप किसी और छोटी गवर्नमेंट जॉब को पालें जिसको आप कम टाइम में भी पा सकती हैं, दिन के दो घंटे पढ़ाई करके, ढाई घंटे पढ़ाई करके UPSC की तैयारी आप बाद में कर सकती हैं। प्लीज़ इसको अपना डिमोरलाइज होने पे मत लेना। लेकिन मैं एक प्रैक्टिकल बात आपको बता रही हूँ, जिस तरह से आपकी कंडीशन है, आपको एक अर्जेंट जॉब की रिक्वायरमेंट है और आपको गवर्नमेंट जॉब ही चाहिए है, तो प्लीज़ आप पहले किसी और एग्जाम की तैयारी करें जिसकी श्योरिटी ज़्यादा हो सिलेक्ट होने की, और जिसमें आप कम टाइम पे अपनी सिलाई का काम करते हुए घर को घर को संभालते हुए अपना फोकस कर सकें। और जब आपको वो वाली गवर्नमेंट जॉब मिल जाए, आप ये सिलाई वाला काम छोड़ के उस गवर्नमेंट जॉब के साथ साथ अपने UPSC की तैयारी जारी कर सकते हैं। हाँ, इस प्रोसेस में टाइम लगेगा, लेकिन आपकी कंडीशन के हिसाब से मुझे ये सही लगा, बाकी जो आपको सही लगे आप वैसा कर सकती हैं। आप में से ही किसी का बहुत लंबा चौड़ा कमेंट था, उसको मैं थोड़ा सा छोटा करके संक्षेप में बताई देती हूँ कि ये लिखती हैं कि जो इनकी जो मदर इन लॉ है उनका जो स्वभाव है वो उनके सामने कुछ और होता है और उनके फादर इन लॉ और हस्बैंड के सामने कुछ और होता है। जब वो अकेले में होती हैं इनके साथ में तो इनको खूब ताने मारती हैं, लेकिन जब हस्बैंड के और ससुर के सामने होती हैं तो इनको बड़ी अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी बातें करती हैं कि बेटा खाना खा लो, ये खा लो। लेकिन वो काम करती हैं। एक पॉजिटिव बात उनकी ये है कि वो घर का काम कर लेती हैं, भले ही आपको ताने सुनाती हैं काम करके, लेकिन कोई बात नहीं डियर, वो कम से कम काम कर तो रही है ना। मैं ये बोलती हूँ अगर आपको पढ़ाई करनी है ना, वो काम कर रही हैं, आपको पढ़ाई करने दे रही हैं, थोड़े बहुत ताने मार रही हैं, सुन सुन लो। अगर किसी में कोई भी एक भी चीज़ पॉजिटिव है ना, वो उसकी ले लो, जो नेगेटिव चीज़ें हैं उनको अनसुनी कर दो। अगर क्या ही होता अगर वो ताने भी मारती और आपका काम भी ना करती तो वो आप खुद बोल रही है ना कि वो घर का काम तो कर लेती है लेकिन मुझे सुनाती हैं। अरे सुनाने दो, एक चीज़ तो कर रही है ना बेचारी। बहुत सारी लेडीज ऐसी भी हैं जिन्होंने मुझे कमेंट किया है कि हम पूरा दिन घर का काम करते हैं, फिर भी हमें ये ताने सुनने को मिलते हैं कि तुम पूरा दिन करती ही क्या हो। और ये हर दूसरी महिला की कहानी है, बेचारी पूरा दिन घर में लगी रहती है, बस उसको थोड़े से पैसे नहीं मिलते, नहीं तो उसकी पेमेंट अगर देखी जाए ना, एक गवर्नमेंट नौकरी वाले को वो पीछे छोड़ दें, इतनी उनकी सैलरी हो जाए पूरे घर की, उनकी पूरे घर के काम के अकॉर्डिंग उनको अगर सैलरी दी जाए तो। और उनको ये सुनने को मिलता है कि तुम पूरा दिन घर में बैठ के करती ही क्या हो। तो कोई बात नहीं डियर, अगर आपको थोड़े बहुत ताने मिल रहे हैं ना, मैं कह रही हूँ कि जो ये किचकिच होती है घर में, आप अगर उनसे दूर भी रह लेंगी ना तो कहीं ना कहीं आपके हस्बैंड खुश नहीं रहेंगे और फिर भी आप खुश नहीं रहोगे। मैं तो आपको यही सजेशन दूंगी कि जो भी चल रहा है लाइफ में कोई बात नहीं, या तो आप उनसे डायरेक्टली एक बार बात भी कर सकती हैं कि मम्मी जी आपकी जो ये बातें हैं ना मुझे थोड़ा सा हर्ट करती हैं, इससे अच्छा आप मेरे काम में हेल्प भले ही कम कर दो, लेकिन ऐसी बातें मत किया करो। मतलब थोड़ी थोड़ी प्यारी प्यारी बातें कर लो यार, क्या ही फर्क पड़ता है ना। आपको अपना काम निकलवाना है, वो उनकी आदत है ताने मारने की, तो थोड़ा सा प्यार से काम ले लो। लेकिन हाँ एक बात मैं बता देती हूँ, प्यार से आप उनको एक दिन समझाओगे वो क्या पता मान भी जाए कि ठीक है बेटे मुझसे गलती हो गई, लेकिन जिसकी जो आदत है वो जाएगी नहीं। तीसरे दिन फिर आपको वो ताने सुनाएंगी, फिर आप हर्ट होएंगी, मैं पहले ही बता देती हूँ आपको। लेकिन यार इसका एक ही इलाज है कि जिसकी जो अच्छी चीज़ है उससे वो काम करवा लो, उससे वो काम निकलवा लो, जिसकी जो नेगेटिव चीज़ है उसको साइड में कर दो और अपनी पढ़ाई में लग जाओ। जब भी वो कुछ सुनाने लगे ना, कहीं दूर ऊपर कोई कमरा होगा आपके घर में या आप, आपका कमरा होगा, एकदम रूम बंद करो, पढ़ाई स्टार्ट करो, कानों में ईयरफोन लगा के रखा करो, जब वो कुछ बोले आपकी पढ़ाई भी होती रहेगी, उनकी बातें भी कम सुनेंगी आपको। तो थोड़ा सा इग्नोर करना सीखो यार, और वो तो आपको ही सीखना पड़ेगा, आपको ही करना पड़ेगा, कोई और आपको तरीके नहीं बता सकता, एक सजेशन दे सकता है, उस पर अमल कैसे करना है वो फिर आप जाने। आपको मेरी आवाज़ कभी फटी फटी, कभी किसी थोड़ा सा ऐसे कम ज़्यादा ऐसे लग सकती है, तो please pardon me for that. Actually पूरा दिन फिर पढ़ाई करते हुए भी बोलना पड़ता है और थोड़ा सा ऐसे आवाज़ का इश्यू हो जाता है, तो उसके साथ थोड़ा सा आवाज़ के साथ थोड़ा सा कोऑपरेट आप करिएगा। किसी का कमेंट था कि वो पैंतीस साल की हैं, दो साल की उनका बेबी दो साल का होने वाला है और उनको जो घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाते उठाते ये लगने लग गया है कि वो लाइफ में कुछ नहीं कर पाएंगी और साथ ही उनको टाइम भी बहुत कम मिलता है। डियर, अगर आपको टाइम कम मिलता है तो कम टाइम दें, धीरे धीरे करके। अभी आप पैंतीस साल की हैं, I know बहुत आपको टफ लग रहा होगा कि सभी तो जॉब हाथ से निकल गई, अभी करें क्या। अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करना चाहते हैं तो आपको एक साल डेडिकेटली देना होगा और कम टाइम में भी आपका काम चलेगा नहीं। अगर मैं ये बोलूँ कि ठीक है भैया, जिसकी एज में बची हो एज, तो मैं फिर भी बोल दूँगी कोई बात नहीं, एक साल में नहीं, दो साल में, तीन साल में निकल जाएगा, कम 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 पढ़ाई कर लीजिए। आप अपने हस्बैंड को बोल सकती हैं कि मुझे प्लीज़ आप एक साल दे दो और मुझे अपना पूरा फोकस करने दो, जो भी घर में हाउस हेल्प की नीड है, किसी चीज़ की नीड है, आप प्लीज़ मुझे वो प्रोवाइड करवा दें। तो आप वो हस्बैंड को बोल सकती हैं डियर, उसमें आपको काफ़ी सपोर्ट मिलेगा और एक साल की तैयारी के दौरान ही शायद आप वो अचीव कर पाएँ जो आप अचीव करना चाहती हैं। आप लोग हाउस वाइफ होके हमेशा ये कंप्लेन करती हैं, कभी सास की कंप्लेन, कभी घर में टाइम नहीं मिलता, घर में काम इतना होता है। नेक्स्ट कमेंट आप पढ़ेंगे ना, आप ये सोचेंगे कि यार आपकी कंडीशन तो बहुत बेटर है। एक लड़की है, वो ये लिखती है कि मैम मेरे को तैयारी करते हुए दो साल हो गए, लेकिन 2023 जून में मेरी माँ इस दुनिया में नहीं रही और मेरे ऊपर घर की सारी जिम्मेवारियां आ गई। घर में मेरे दो छोटे भाई हैं और पापा हैं। अब मैं सब कुछ संभालते हुए अपने लिए टाइम निकाल रही हूँ। अब बताइए आप सब हाउसवाइफ जो ये कमेंट करती हैं, क्या आपको नहीं लगता कि आपकी सिचुएशन इस लड़की से कहीं बेटर है? एक तरफ माँ को खो देने का दुख, वो दुख जो दुनिया में सबसे बड़ा दुख है और जिसके ऊपर आपका खुद का कोई कंट्रोल नहीं है, आप उसमें कुछ भी नहीं कर सकते। मैं हाँ बोलती हूँ ना कि हर समस्या का हल होगा, आज नहीं तो कल होगा, लेकिन इस समस्या का हल नहीं होगा। कैसे होगा? लेकिन हाँ, ये लड़की देखिए ना, इसके कमेंट में ये कितनी ब्रेवली बोल रही है कि लेकिन मैं फिर भी ट्राई कर रही हूँ सब कुछ संभालते हुए, और काम तो ये संभाल ही रही है। जैसे आप लोग हाउसवाइफ अपने घर को संभाल रही है ना, ये उसी तरह एक बेटी होके अपने मायके को, उस घर को संभाल रही होंगी जो अभी तो फिलहाल इनका मायका, अभी तो इनका फिलहाल घर ही है, लेकिन कुछ टाइम बाद ये वहां से उनको जाना भी होगा, तो इनके मन में बहुत सारी बातें होंगी। मतलब एक माँ के चले जाने के बाद ना यार पूरा संसार चला जाता है, और जब पूरा संसार चला जाता है और फिर भी आप सपनों में लगे हुए हो, तो कैसे आपके सपने पूरे नहीं होंगे? भगवान आपका हक जरूर देगा। जिसमें जिसने मुझे ये मैसेज किया है ना डियर, मैं दिल से आपके लिए दुआ करती हूँ कि जो भी आप लाइफ में चाहें वो आप जरूर जरूर अचीव करेंगी। एक ने लिखा है कि वो थर्टी टू ईयर्स की हैं, फीमेल हैं, जुडिशियल एस्पिरेंट हैं, फाइनल इशू होने की वजह से प्राइवेट जॉब करती हैं जस्ट फॉर मनी और अनमैरिड हैं। थर्टी टू होके अनमैरिड होके सिर्फ पैसे के लिए काम कर रही हैं प्राइवेट जॉब में, लेकिन बनना कुछ और चाहती हैं। बहुत मुश्किल है इनके लिए, लिख रही है ये कि लाइफ मुश्किल होती जा रही है डे बाय डे, जैसे एक एक दिन बीत रहा है लाइफ भी उतनी मुश्किल होती जा रही है। और बोल रहे हैं कि पता नहीं घर का काम होगा नहीं होगा।
और बहुत चिंता में रहती हैं ये, अच्छा नहीं लगती है लाइफ, बट फिर कोई रास्ता भी तो नहीं है, इन्होंने लिखा है। डियर, लाइफ जैसी भी हो हमारी, हमें ही काटनी है। I know बहुत मुश्किल है आपकी लाइफ में, जो आपको अपने सपने को छोड़ के और ऐसी जॉब करनी पड़ रही है जिसमें आपका इंटरेस्ट नहीं है, आपके सपने कुछ और हैं। लेकिन ट्रस्ट मी, जितना भी आपको टाइम मिल रहा है, ये टाइम भी कट जाएगा, ये टाइम भी गुजर जाएगा। बस एक एक दिन जैसे निकल रहा है ना, आप खुश होइए। आप ये सोचिए कि जब अच्छा वक्त नहीं रहता तो फिर बुरा वक्त कहाँ ठहरेगा, ये भी चला ही जाएगा एक दिन। आप में से कुछ इस तरह के कमेंट थे कि आप हमें ये बताइए कितने आवर्स की नींद जरूरी होती है। अगर कोई हार्ड वर्क नहीं कर रहा, फिजिकल हार्ड वर्क, तो उसके लिए छः घंटे की नींद काफ़ी है। अगर कोई फिजिकल हार्ड वर्क कर रहा है लाइक मजदूर, वो आठ घंटे सो सकते हैं और बच्चे तो दस घंटे भी सो जाएं रात को तो भी सही है। और अगर आपको सही में लाइफ में कुछ अचीव करना है और टाइम कम है तो पाँच घंटे की नींद भी बहुत होती है, लेकिन अभ्यास करना पड़ेगा उसके लिए।